नमो नमः बच्चों, आज मैं आपके सामने एक दूसरी वीडियो लेकर प्रस्तुत हुई हूँ, जिसमें हम अपने पंचम पाठ धर्मे धमनम पापे पुण्यम के द्वितीय भाग को पढ़ेंगे। तो चलो शुरू करते हैं हम अपना पंचम पाठ का द्वितीय भाग, धर्मे धमनम पापे पुण्यम। अब बच्चों, क्या होता है? चंचल नदी जलम अपृच्छत। अब चंचल क्या करता है? नदी के जल से पूछता है। नदी जलम अवदत, नदी का जल बोलता है। एवमेव भवति, ऐसा ही होता है। जना मयि स्नानं कुर्वन्ति, वस्त्राणि प्रक्षालयन्ति, तथा च मलमूत्रादिकं विस्मृ विसृज्य निर्वर्तन्ते, अतः धर्मे धमनं पापे पुण्यं भवति एव। अब नदी का जल क्या कहता है? ऐसा ही होता है, लोग मेरे जल में स्नान करते हैं, वस्त्रों को धोते हैं और मल मूत्र आदि त्याग करते हैं, इसलिए धर्मे धमनम, धमनम अर्थात धोखा है या कष्ट है कि धर्म में हमेशा कष्ट है और पाप करने में हमेशा पुण्य मिलता है, यह बात सत्य है। अब चंचल नदी के जल से बात पूछ के आगे वृक्ष के पास जाता है। तो चंचल वृक्ष के पास जाकर पूछता है, वृक्ष अवदत मानवा अस्माकं छायायाम विरमन्ति। अब वृक्ष क्या बोलता है? वृक्ष कहता है कि जो मानव है वो हमारी छाया में विरमंती विश्राम करते हैं। अस्माकं फलानि खादन्ति, हमारे फलों को खाते हैं। पुनः कुठारे प्रहृत्य अस्मभ्यं सर्वदा कष्टम ददति। और पुनः कुठारे, कुठारे मतलब कुल्हाड़ी से हम पर प्रहार करके हमें हमेशा कष्ट देते हैं। यत्र कुत्रापि छेदनम कुर्वन्ति, या फिर कहीं पर भी छेद कर देते हैं। धर्मे धमनम पापे पुण्यम भवति, इसलिए धर्म करने में हमेशा कष्ट है और पाप करने में हमेशा पुण्य मिलता है। तो अब चंचल जो था दो व्यक्तियों के पास गया, एक तो नदी था और दूसरा वृक्ष था। दो से उन्होंने उसने पूछा, तो अब क्या होता है, ये जब बातें चल रही है तो वृक्ष की और नदी के जल से पूछते हुए चंचल को एक लोमशिका, लोमशिका कहते हैं लोमड़ी को, वो लोमड़ी ये सारी बातें एक पेड़ के पीछे छुपकर सुन रही होती है। समीपे एका लोमशिका बदरी गुलामानां पृष्ठे नीलिमा एता वार्ता शृणोति स्म। समीप ही एक लोमड़ी बदरी, बदरी कहते हैं बेर के, बेर की झाड़ियों के पीछे नीलीना, नीलीना कहते हैं छिपकर उसकी वार्ता को सुन रही थी। सा सहसा चंचलम उपसृत्य कथयति, वह अचानक चंचल के पास जाकर कहती है, क्या कहती है?
का वार्ता, क्या बात है? माम अपि विज्ञाप्य, मुझे भी बताओ, विज्ञाप्य बताओ। सह अवदत, अब चंचल उसको बताता है, अह मातृ स्वसः, हे मातृ, मातृ कहते हैं माता को और स्वसा कहते हैं बहन। माता की बहन क्या हुई? मौसी। तो मातृ स्वसा संस्कृत में किसको कहते हैं? मौसी को कहते हैं मातृ स्वसा। तो हे मौसी, अवसरे त्वं स्माम समा आगतवती, कि हे मौसी तुम अवसर पर आई हो। मया अस्य व्याघ्रस्य प्राणा रक्षिता, कि मेरी इस व्याघ से प्राणों की रक्षा करो। परम एषः माम एव खादितुम इच्छति, यह मुझे खाने की इच्छा रखता है। ये बात कौन कर रहा है? ये बात चंचल नामक व्याघ लोमड़ी से कर रहा है। तदंतरम सह लोमशिकाए निखिला कथाम न्यवेदयत, और उसके बाद उसने उस लोमड़ी के सामने अपनी सारी की सारी निखिला संपूर्ण कथा को बता दिया। लोमशिखा चंचलम अकथयत, लोमशिखा चंचल को बोलती है, बाणम त्वम जालम प्रसार्य, बाणम अर्थात ठीक है, त्वम तुम जाल को फैलाओ। पुनः सा व्याघ्रम अवदत, और वह पुनः उस व्याघ्र को बोली, व्याघ्र अर्थात उस शेर को बोली, केन प्रकारेण त्वम एतस्मिन् जाले बद्ध इति अहं प्रत्यक्षं द्रष्टुम् इच्छामि। और क्या बोली कि किस प्रकार से तुम इस जाल में बंधे थे, अहम प्रत्यक्षम द्रष्टुम इच्छामि, मैं प्रत्यक्ष रूप से तुम्हें देखना चाहती हूँ। अब लोमड़ी के सामने तो वो जाल में फंसा नहीं था व्याघ, लेकिन लोमड़ी चालाक होती है, उसने बाघ को दोबारा से जाल में बांधने के लिए एक युक्ति सोची और क्या कहा कि व्याघ तुम किस प्रकार से इस जाल में फंसे थे, मैं दोबारा से तुम्हें प्रत्यक्ष रूप से देखना चाहती हूँ। ऐसा उस लोमड़ी ने किसको कहा? व्याघ को कहा। ठीक है, उसके बाद व्याघ क्या कहता है? व्याघ तद वृताम प्रदर्शितुम तस्मिन् जाले प्राविशत। व्याघ उसको वृतांत को कि किस प्रकार से वह जाल में फंसा था, उस वृतांत को बताने के लिए दोबारा से जाल में प्रवेश करता है। लोमशिका पुनः अकथयत, लोमड़ी पुनः बोलती है, संप्रति पुनः पुनः कूर्दनम कृत्वा दर्शय, कि अब तुम दोबारा दोबारा कूद कर यह करके मुझे दिखाओ कि तुम कैसे इसमें कूदे थे। सह तथैव समाचरेत, वह उसी प्रकार आचरण करता है।
अनारतम कूर्दनेन सह श्रांतम अभवत। और लगातार कूदने से वह व्याघ क्या जाता है? शांत, थक जाता है। ज़्यादातर वो लगातार जब कूदता रहता है जाल के अंदर तो थक जाता है। जाले बद्ध व्याघ क्लांतम सन निसहाय भूत्वा तत्र अपतत प्राण भिक्षामीव च अयाचयत। जाल में बंध कर वह व्याघ थक जाता है और निसहाय होकर भूमि पर गिर जाता है और अपने प्राणों की रक्षा की याचना करता है। लोमशिका व्याघ्रम अवदत्। लोमड़ी व्याघ से कहती है, सत्यम त्वया भणितम, धर्मे धमनम पापे पुण्यम तु भवति एव। कि तुमने सत्य कहा था क्या कि धर्म में कष्ट है और पाप में पुण्य है। जाले पुनः तम बद्ध दृष्ट्वा स व्याघः प्रसन्नो भूत्वा गृहं प्रत्यावर्तः। जाल में पुनः उस बाघ को बंधा देखकर वह शिकारी प्रसन्न होकर अपने घर को वापस चला जाता है। और बच्चों, इस कहानी में आपने पढ़ा कि किस प्रकार एक लोमड़ी अपनी चतुराई से कैसे उस शिकारी को व्याघ से बचाती है। तो बच्चों, आपने इस कहानी के माध्यम से हमें ये शिक्षा मिलती है कि धर्म करने में किस प्रकार से हमें कष्ट की हानि होती है और पाप करने में किस प्रकार से हमें पुण्य मिलता है। लेकिन इस कहानी को हमें अपने जीवन में नहीं करना है, क्योंकि हमें धर्म करने में कष्ट तो होता है, लेकिन फिर भी हमें धर्म का आचरण करना है, हमें धर्म को छोड़ना नहीं है। तो ये कहानी हमें ये शिक्षा देती है। लेकिन हम अगर धर्म करने में हमें कष्ट होता है तो हम किस प्रकार अपनी चतुराई से उससे निकल सकते हैं, ये भी शिक्षा इस कहानी से मिलती है। तो बच्चों, आशा करती हूँ कि आपको ये पाठ दूसरा भाग था, ये हमारा समाप्त हो चुका है और आपको समझ आया होगा। आप इसको ध्यान से पढ़िए, समझिए और तब तक के लिए धन्यवाद।